मैं शर्मिला फगेड़िया, आप देख रहे हैं khushi boutique. आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने आई हूँ कि Kurti Ke Kandhe Kyu Girte Hain, इसके बारे में आपको बताना है, कुछ कुछ समझाना है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो हाँ, मैं आपको बता दूँ कि कुर्ती की कंधी क्यों गिरती है। पहली बात तो ये होती है कि आपको कटिंग सही से नहीं आती है। अगर आपको कटिंग सही आती है तो इसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है, छोटी मोटी गलतियों के कारण भी ये कंधी गिरने लगती है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं, इस पैटर्न पे बता देती हूँ। ये मेरे पास पैटर्न है, इस तरह के हमारे पास कुर्तियों के भी है, पैंटों के भी है और ब्लाउज़ों के भी है। आपको जो लेना हो तो ये हमारे पास इस तरह से पैटर्न के पैकेट भी अवेलेबल है। जैसे कि एक पैकेट में पांच नाप मिलते हैं, अट्ठाईस से लेकर छत्तीस चेस्ट तक, यानी कि अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस। और दूसरा ये पैकेट है अड़तीस, चालीस, बयालीस, चवालीस, छियालीस। तो इस तरह से हमारे पास दोनों पैकेट अवेलेबल रहते हैं। आपको लेने हो तो ग्यारह सौ रुपये में एक पैकेट मिलता है, दोनों लेने हो तो दो हज़ार रुपये में आपको मिल जाएंगे। तो मैं आपको पैटर्न के ऊपर बता दूं कि आप कहाँ पे गलती कर देते हैं। जैसे कि मेरे पास ये है चौंतीस नाप का, तो आप इस तरह से गला कटिंग करते हैं। मान लो आपने गला कटिंग कर लिया कुर्ती में छः इंच का या सवा छः इंच का, साढ़े छः इंच का, और बैक गला आपने कटिंग कर लिया साढ़े छः या सात ही मान लीजिए आप, या साढ़े पाँच भी मान सकते हैं, इसमें भी कंधी गिरने लगती है। तो देखो आप यहाँ से इस तरह से कंधी को आर्म होल की साइड ऐसे डाउन कर देते हैं। जो आपकी गुरु थी, आपने किसी से सीखा या कहीं से देखा तो उन्होंने बताया कि इस तरह से आधा इंच कंधी को डाउन करना होता है। तो ये इस तरह से कंधी को डाउन नहीं करना होता। जैसे कि मान लीजिए आप, हमारा कंधा इस तरह से थोड़ा नीचे की साइड तिरछा होता है यहाँ से, लेकिन यहाँ से अगर कुर्ती को भी सेम तरीके से रखा जाए तो यहाँ से लूज़ रहती है और लूज़ रहने के कारण ये कंधी भी गिरने लगती है। तो एक तो ये बहुत बड़ा कारण होता है। इस किसी को भी इस तरह से बताया गया है कि खुले गले में आप कंधी को ऐसे डाउन करो, तो ये आपको नहीं करनी है। आप मान लीजिए हज़ार रुपये का भी सूट खरीद के आप इस तरह से कंधी को डाउन कर देते हैं तो इतनी सी कटिंग के कारण आपके सूट की कटिंग ख़राब हो जाती है, तो आपकी कुर्ती की कंधी गिरने लगती है। और दूसरा कारण मैं आपको बता दूं कि जैसे आपने इस तरह से तीरा कटिंग किया, ये जो कंधी है यहाँ से गला कटिंग करने के बाद मैंने ये रखी साढ़े तीन इंच की, और ये सिलाई करने के बाद रह जाएगी ढाई या पौने तीन इंच की, यहाँ से ढाई या पौने तीन इंच की। तो आप क्या करते हैं कि आपने चौदह इंच तीरा तीरे का नाप लिया तो उस हिसाब से आप तीरा कटिंग कर देते हैं, लेकिन ये भी मैंने चौदह इंच तीरे के हिसाब से कटिंग किया है, लेकिन फिटिंग बिल्कुल परफेक्ट आएगी। और हाँ, बता दूं आपको, ये जो यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा रख देते हो आप तीरे के हिसाब से, जैसे कि मान लो आपने चौदह इंच तीरे के हिसाब से कटिंग किया तो इसमें ये हो जाएगा ये कंधी आप कटिंग कर पाएंगे पौने पाँच इंच की, चौदह इंच तीरे के हिसाब से। तो यानी कि ये जो सिलाई यहाँ पे आ रही है, ये सिलाई यहाँ पे आएगी और यहाँ पे सिलाई आने के कारण जब आपकी जो बाजू है यहाँ से मुड़ेगी तो बाजू के खिंचाव के कारण ये कंधी गिरने लगेगी। तो ये दूसरा कारण है। और तीसरा कारण मैं आपको बता दूं इसमें कि ये जो प्लेट का निशान मैंने लगाया है, नाप लेके लगाया है, प्लेट का निशान आपको लगाना बहुत ज़रूरी है। प्लेट का निशान आएगा निप्पल तक और निप्पल से आधा इंच नीचे, तो यहाँ से कमर की फिटिंग बिल्कुल सही आ जाएगी। अगर आप निप्पल के ऊपर से प्लेट का नाप नहीं लेते हैं और बिना नाप लिए यहाँ की जो फिटिंग कर देते हैं, अगर आपको प्लेट नहीं भी लगानी तो भी आपको नाप लेना ज़रूरी होता है। मान लीजिए आपने बिना प्लेट का नाप के और यहाँ की फिटिंग कर दी, तो कई बार ऐसा होता है कि ये जो फिटिंग है थोड़ी सी ऊपर या नीचे हो जाती है, इसके कारण भी ये कुर्ती थोड़ी सी ऊपर जाने लगती है, जैसे कि गला पीछे जाता है। आपने बहुत सारी लेडीज़ का देखा होगा कि गला पीछे जाता है, उसके कारण भी कंधी गिर जाती है। तो एक ये भी प्रॉब्लम आ जाती है। और इसमें एक दो कारण और भी होते हैं जो गला गिरने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं कंधी गिरने में। तो वो कारण भी मैं आपको बता दूं, जैसे आपके पास कपड़ा है, नॉर्मली कोई भी कपड़ा है, आप उससे कपड़ा से कुर्ती की कटिंग कर रही हो, तो ये कपड़ा मैं आपको दिखा दूं, ये मैंने मेरी सलवार के लिए लिया है। तो देखो ये थोड़ा सा टेढ़ा ही है, ये इतना सा टेढ़ा है, तो ये सलवार में तो चल जाएगा, लेकिन जब हम कुर्ती कटिंग करेंगे तो इसमें इतना सा टेढ़ा है, ये ही कुर्ती को इस तरह से टेढ़ा कर देगा। और जो कुर्ती टेढ़ी जाएगी तो उसका एक साइड का कंधा गिरेगा, चाहे कुर्ती इस साइड जाती है तो इस साइड का गिरेगा, इस साइड जाती है तो इस साइड का गिरेगा, मतलब कुर्ती टेढ़ी जाने से भी कंधा गिरने का पूरा पूरा चांस है। तो ये तीन चार कारण जो मैंने बताए, इनमें आप गलती कभी ना करें तो आपकी कुर्ती का कंधा नहीं गिरेगा। अगर आपको कटिंग सही नहीं आती है, थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, तो आप हमारे पास इस तरह के पैटर्न है वो भी ले सकते हैं। और जो पैटर्न है वो तो मैंने आपको दिखाई दिया कि इस तरह से कटिंग की हुई होती है। ये हमारे पास अट्ठाईस से लेके छत्तीस तक और ये अड़तीस से लेके छियालीस तक, इस तरह से हमारे पास ये पैटर्न अवेलेबल रहते हैं। अगर आपको लेने हैं तो इस नंबर से आप कॉल करके भी ऑर्डर ले सकते हैं, व्हाट्सएप पे भी ऑर्डर दे सकते हैं। इसमें एक में आपको पांच नाप मिलेंगे जो आपको ग्यारह सौ रुपये में मिल जाते हैं। और दोनों पैकेट अगर आप लेते हैं तो आप बाहर की सिलाई भी कर लेते हैं, आपको बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं होगा। जैसे कि आपको क्या करना है, पैटर्न लेने के बाद ये कपड़ा हुआ और जहाँ पे भी आपको कुर्ती की कटिंग करनी है वहाँ पे रखा और निशान लगा के कटिंग कर दिया। और इसमें स्टिचिंग के निशान लगाने के लिए मैंने छेद लगाई है कि आप बहुत ही आसान तरीके से इसमें स्टिचिंग का निशान लगा सकते हैं। प्लेटों का निशान, गले की कटिंग, सब कुछ एकदम परफेक्ट मिलेगा आपको। और आपकी जो कुर्ती की कटिंग है वो सिर्फ पाँच ही मिनट में हो पाएगी, तो आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। और हाँ, एक और बात मैं आपको बता दूँ, अगर आपको ये महंगे लग रहे हैं तो ये महंगे नहीं है, क्योंकि इन पे मैं मेहनत करती हूँ। आप ये मान लीजिए कि मैं आपकी कुर्ती की कटिंग करके दे रही हूँ, जैसे कि मैं आपको ये कटिंग करके दे रही हूँ तो इसमें मेरा टाइम लगता है, क्योंकि मैं इसको अच्छे से नाप के ही कटिंग करती हूँ कि कहीं किसी का सूट ख़राब ना हो जाए। मैं ये सोच के कटिंग करती हूँ कि मैं किसी का दो हज़ार रुपये का या पाँच हज़ार रुपये का सूट ही कटिंग कर रही हूँ। मैं आपके लिए ये सब करती हूँ कि अगर आप एक बार में ग्यारह सौ रुपये में अगर पाँच नाप लेते हैं तो आपके पाँच सूट सही सिले जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आपका हज़ार रुपये का सूट है और आपने कटिंग किया, थोड़ी सी गलती के कारण वो सूट बेकार हो गया, मान लीजिए आप बेकार हो गया तो आप उसको नहीं डाल सकते। आपका मन ही नहीं करेगा कि मैं इस सूट को डाल लूँ, कहीं जाऊंगी तो कैसी लगूंगी, तो इस तरह से कुछ मन ख़राब हो जाता है अगर थोड़ी सी भी गलती हो जाती है तो। लेकिन ये तो आपके लिए हमेशा के लिए रहेगी ना, ये तो मैं वापस नहीं लूँगी आपसे। ये तो आप इससे एक सूट कटिंग करो, पाँच करो, दस करो, बीस करो, पचास सूट कटिंग करो, या आप की इसमें तीन पीढ़ी भी यूज़ कर सकती है, क्योंकि ये संभाल के रखने की चीज़ है। आप कटिंग करो और संभाल के रख दो, तो ये महंगा नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।